आसमान में उड़ने वाले किसी भी पक्षी में इतनी हिम्मत नहीं होती कि वो इगल के घोंसले में घुसकर उसके अंडों के साथ छेड़ खानी कर सके। लेकिन साप एक ऐसा जीव है जो इगल के घोंसले में घुसकर उसके अंडों को खा जाता है। इसलिए सांप और इगल जानी दुश्मन होते हैं। इसलिए अगर इगल को कहीं भी सांप दिखाई देता है तो वो उसे तुरंथ ही मार कर खा जाता है।